हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज से ABC ACADEMY पर एक नया सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका कि नाम है सार संग्रह। अच्छे से देखिए, समझ लीजिए, नेक्स्ट क्लास में ये सारी बातें फिर से रिपीट नहीं होगा। पूछे गए प्रश्नों का विषयवार संग्रह सार संग्रह, जो कि 2023 का रिवाइज एंड अपडेट एडिशन है। प्लेटफॉर्म का यह बुक है, आपने थंबनेल देख ही लिया है। देखिए, रेलवे एसएससी, बीएसएससी, दरोगा, कांस्टेबल, बीपीएससी, जेएसएससी, इन सारे एग्जाम में ध्यान रखें जो पूछा गया प्रश्न है सबसे पहले आप उसे देखेंगे। ध्यान दें, पेज नंबर वन से लेकर के इस बुक के 55 नंबर पेज तक आप जब जाएंगे, 2022 में जो जो सवाल पूछा गया है, ध्यान रखें 2022 में जो भी सवाल पूछा गया है, देखिए इसे सार संग्रह सॉल्व पेपर 2022, वर्ष 2022 में विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह। कहने का मतलब 2022 में जो भी सवाल पूछा गया है, अभी आपने जो देखा था, इन सारे एग्जाम में जो भी सवाल आए हैं सबका सार संग्रह यानी कि संपूर्ण निचोड़ है। पहले आप इसे देखिए, अच्छा खासा क्वेश्चन का लेवल है। ध्यान रखें टॉपिक वाइज करके सबसे पहले आपको दिया गया है क्लास। इसमें विशेष आकर्षण के रूप में भारतीय इतिहास एवं संस्कृति, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान। आप यहाँ पे देख लीजिए, सारे जो भी टॉपिक एग्जाम में पूछे जाते हैं, लगभग 10 टॉपिक होते हैं, इन दसों को यहाँ पे अच्छे से दिया गया है। आज के इस क्लास में वर्ष 2022 में पूछे गए विभिन्न प्रश्नों का संग्रह में से इतिहास का सवाल है, सबसे पहले इसे देखिए और कुछ दिनों तक पहले ये क्लास चलेगा। आप लोग इस क्लास के बारे में क्या कहना चाहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप पहली बार तैयारी कर रहे हो, अगर आप चाहते हैं एक एक सवाल को रिपीट रिपीट करके बताया जाए तो वो, या फिर आप चाहते हैं कि आराम से बता दिया जाए, आप लोग क्लास को खुद से रिपीट करके देख सकते हैं। जिस भी तरीके से क्लास आपको देखना हो कमेंट करके आप बताइए, क्या इस क्लास को कंटिन्यू आगे किया जाए। अगर हाँ तो कमेंट करके बताइएगा, तो ये क्लास कंटिन्यू कोशिश की जाएगी, हर दिन आधे घंटे के आसपास का एक क्लास दिया जाए। जो भी कहना हो कमेंट करके आप बताएंगे तो इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा, अगर नहीं कहेंगे तो ये नहीं आएगा। जिस तरह से क्लास आ रहा था वो क्लास अभी आगे कंटिन्यू रहेगा। काफ़ी ज़बरदस्त बुक तैयार किया गया है प्लेटफॉर्म की ओर से, वन लाइनर के लिए बेस्ट बुक है आपका यह। इससे पहले NCERT सार संग्रह का क्लास दिया जा चुका है जो कि स्पीडी का था। आप में से जो भी लोग इस चैनल पर नए हैं, आप जिस भी जॉब की तैयारी कर रहे हैं, प्ले लिस्ट आकर आप चेक कर लीजिए। अगर आपके लायक क्लास हो, चैनल से को आप सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। पहला क्लास है, एक बात और कह दिया जा रहा है, आप लोग क्लास को देखने के साथ लाइक कर दिया करें। मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग जिनको भी क्लास पसंद आए वे लाइक ज़रूर करें। लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है, लगता है कि हाँ क्लास आप लोगों को ज़बरदस्त वाला पता पसंद आ रहा है और क्लास को अच्छे से आप लोगों के लिए लाना चाहिए, तैयार करना चाहिए। Class number second, third, fourth आएगा, उसमें ये लाइक वगैरह करने को नहीं कहा जाएगा, आप लोग खुद से ये काम कर दिया करेंगे। मन हो तो शेयर कर दिया करें, ना मन हो तो कोई बात नहीं।
क्लास के बारे में क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और कोई भी राय देना हो तो ज़रूर कमेंट करें। आइए बिना टाइम बर्बाद किए हुए अब स्टार्ट कर देते हैं आज के इस क्लास के पॉइंट नंबर फर्स्ट से। इलाहाबाद की किस हिंदुस्तानी गायिका को उसकी प्रसिद्ध समकालीन गौहर गान के साथ वर्ष 1911 में दिल्ली दरबार में जॉर्ज जो पंचम थे इनके सामने में प्रदर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ? सही जवाब है जानकी बाई को यह सौभाग्य मिला था। समझिएगा, इलाहाबाद की रहने वाली थी, 1911 में आपको पता है ना दिल्ली दरबार हुआ था और उसमें सम्राट कौन थे? जॉर्ज पंचम थे। उनके सामने जानकी बाई प्रदर्शन की थी, यह आपको ध्यान रख लेना है। नंबर सेकेंड पॉइंट को देखिए, मंदिरों को समर्पित किए जाने वाला नृत्य जिसे पहले सदिर के नाम से जानते थे, भारतनाट्यम। भारतनाट्यम को पहले ना सदिर के नाम से जाना जाता था। अपनी पत्नी जो खुद एक नर्तकी है और बेटे के साथ वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में किसने सृजन का निर्माण किया? सही जवाब है केलुचरण महापात्रा। राजस्थान एक भारतीय पार्श्व और लोक गायक है। मामे खान के आपको ध्यान रख लेना है। स्वतंत्रता पूर्व युग में भारतीय नृत्य के दुनिया में एक जो कदम रखने वाला कहिए कि अग्रणी योग है सुंदर देसाई। इनका जन्म 16 जुलाई 1921 को कहाँ पर हुआ था? गुजरात में हुआ था। नूरा बहनें भारतीय संगीत में किस शैली के प्रसिद्ध हैं? सूफी सही जवाब। नूरा बहनें भारतीय संगीत में किस शैली के लिए प्रसिद्ध है ना? सूफी शैली के लिए। शमशाद बेगम हिंदी फिल्मों के लिए एक पार्श्व गायन करने वाली पहली महिलाओं में से एक है। इन्हें हिंदी फिल्म संगीत में उनके योगदान के लिए प्रतिष्ठित ओ पी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किस वर्ष में? वर्ष 2009 में इन्हें सम्मानित किया गया था। किन्हें? शमशाद बेगम को। स्वतंत्र भारत की पहली महिला शास्त्रीय नृत्यांगना जिन्हें राज्यसभा के लिए सदस्य के रूप में नामित किया गया था, रुक्मणी देवी, आपको नाम ध्यान रख लेना है। स्वतंत्र भारत की यानी कि आज़ादी के बाद की पहली महिला शास्त्रीय जो नृत्य है ये करने वाली थी, उनका नाम बताना है जो कि राज्यसभा में सदस्य के रूप में चुनी गई थी। रुक्मणी देवी आपको याद रखना है। संगीत के दिग्गज पंडित रविशंकर प्रसिद्ध हैं हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादन के लिए। संगीत में एक अच्छा ख्याति रखने वाले इंसान का नाम है रविशंकर, पंडित रविशंकर। ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादन करते हैं, ध्यान रखेंगे। पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी किस राज्य के एक भारतीय शास्त्रीय गायक थे? कर्नाटक थे। कर्नाटक के कौन? पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी साहब थे। ये कर्नाटक के रहने वाले थे और ये एक भारतीय शास्त्रीय गायक थे।
भारत के किस नेता की आत्मकथा कृति का नाम वेटिंग फॉर द वीजा, एक यानी कि एक वीजा का इंतजार है? सही जवाब है भीमराव रामजी अंबेडकर का। भारत के किस नेता की आत्मकथा है? तो भीमराव रामजी अंबेडकर की। नाम क्या है? वेटिंग फॉर द वीजा, यानी कि एक वीजा का इंतजार। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के लेखक बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। भारत का प्रथम पारंपरिक नृत्य जिसे थिएटर कला के रूप में नए सिरे से तैयार किया गया है और इसे देश विदेश दोनों में व्यापक रूप से प्रदर्शित किया गया है, कौन सा नाटक है, वो कौन सा नृत्य है? तो यह है भारतनाट्यम। पंडित भवानी शंकर है एक, पंडित भवानी शंकर एक पखावज वादक हैं। उस्ताद जाकिर हुसैन, उस्ताद अल्लाह रखा, उस्ताद साबिर खान, पंडित किशन महाराज किस वाद्य यंत्र के वादक के नाम से फेमस हैं? तो तबला बजाते थे ये सब मिलकर के, मिल के मतलब अलग अलग बजाते थे, ये सब तबला वादक थे। गुरुदेव के नाम से जाने जाते थे रविंद्रनाथ टैगोर। आशीष जो सांकृत्यायन है किस संगीत के प्रतिनिधित्व हैं? यह आपको ध्रुपद बताना है। आशीष सांकृत्यायन किस संगीत के प्रतिनिधि, ध्रुपद आपको सही बता देना होता है। 19वीं शताब्दी में किस प्रांत के अंतिम नवाब वाजिद अली के संरक्षण में कथक का स्वर्ण युग देखा गया? सही जवाब है अवध। देखिए 19वीं शताब्दी के किस प्रांत में पूछा ना, अवध में जो वहाँ के अंतिम नवाब थे, नाम था वाजिद अली, इनके संरक्षण में ना कथक का मतलब कथक काफ़ी अच्छे से फला फूला, काफ़ी हद तक डेवलपमेंट किया था कथक। मेरी कहानी किसकी आत्मकथा है? जवाहरलाल नेहरू की। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक भारतीय गायिका का नाम शुभा मुदगल बताएंगे। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक भारतीय गायिका का नाम शुभा मुदगल सही जवाब हो जाएगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव के भाग के रूप में किस मंत्रालय ने अखिल भारतीय नृत्य प्रतियोगिता वंदे मातरम नृत्य उत्सव शुरू किया? संस्कृति मंत्रालय के द्वारा वंदे मातरम नृत्य उत्सव शुरू किया गया है। शेख चिन्ना जो है मौलाना है, ये किस संगीत से संबंधित एक प्रसिद्ध हस्ती थे? सही जवाब है वाद्य यंत्र नाद स्वरण के। प्रथम कथक शिक्षक ईश्वरी प्रसाद के वंशज के रूप में जाना जाता है बिरजू महाराज को। प्रथम कथक शिक्षक ईश्वरी प्रसाद के वंशज बिरजू महाराज हैं। पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी ने अपना पहला लाइव प्रदर्शन कब किया था? वर्ष 1941 में पंडित भीमसेन सेन गुरुराज जोशी के द्वारा अपना पहला लाइव प्रदर्शन, लाइव इवेंट किया गया था 1941 में। मद्रास में कुचिपुड़ी कला अकादमी की जो उन्नीस में शुरुआत है, ये किसने किया था? डॉक्टर वेमपति चिन्ना सत्यम के द्वारा मद्रास में उन्नीस में कुचिपुड़ी कला अकादमी की शुरुआत की गई थी। 19वीं शताब्दी के ख्याल गायकों में से किसे भारत के अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर ने तानरस की उपाधि से सम्मानित किया? मीर कुतुबा बख्श सही जवाब हो जाएगा। पूछे जाए, पूछा जाए उन्नीसवीं शताब्दी में ना ख्याल गायकों में से किसे मीर कुतुब बख्श को अंतिम मुगल सम्राट कौन थे? बहादुर शाह जफर थे, ध्यान है ना। इन्होंने तानरस की उपाधि से सम्मानित किया था इनको। कथक नृत्य के प्रतिनिधि बिरजू महाराज किस घराने से जुड़े हुए हैं? लखनऊ घराने से। कथक नृत्य करते बिरजू महाराज का संबंध पूछे लखनऊ घराना बताना होता है। किस हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका को उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण और महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य गायिका की उपाधि से सम्मानित किया गया था? केसरबाई केरकर को। किस हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका को उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण, महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य गायिका की उपाधि से सम्मानित किया गया था? केसरबाई केरकर को किया गया था। भारत के राष्ट्रगान की रचना किन्होंने? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। संगीत नाटक अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में। वह शास्त्रीय नर्तक जिसे उन्नीस सौ छियासठ में ओडिसी में उनके आजीवन योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। केलुचरण महापात्र आपको ध्यान रखना है। कह रहे वह शास्त्रीय नर्तक जिसे उन्नीस सौ छियासठ में ओडिसी में उनके आजीवन योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया, नाम केलुचरण महापात्र है। अली अकबर खान के शिष्य राजीव तारानाथ हैं एक सरोद वादक। अली अकबर खान के शिष्य का नाम है राजीव तारानाथ। वे क्या है? वे एक सरोद वादक हैं, ध्यान रखेंगे। किस स्वतंत्रता सेनानी ने सत्य के साथ मेरे प्रयोग लिखी है? सही जवाब है महात्मा गांधी। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां प्रसिद्ध थे शहनाई के लिए। ललित कला अकादमी की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ चौवन में। पंडित आनंद गोपाल बंदोपाध्याय बनारस घराने के हैं एक तबला वादक। पंडित आनंद गोपाल बंदोपाध्याय बनारस घराने के तबला वादक, आपको बताना है तबला वादक हैं। दिल्ली का लाल किला निर्मित करने का श्रेय किसे जाता है? शाहजहां को। अस्थाना नर्तकी की उपाधि तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम मंदिर द्वारा किसे प्रदान की गई थी? यामिनी कृष्णमूर्ति को। ध्यान रखें, अस्थाना नर्तकी की उपाधि से पूछेगा तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम मंदिर की, की द्वारा जो है ना किसे दिया गया था? तो यामिनी कृष्णमूर्ति को दिया गया था। मध्यकालीन भारत के प्रसिद्ध संगीतकारों में से एक तानसेन किस मुगल सम्राट के दरबार में थे? सही जवाब हो जाएगा अकबर के दरबार में।
हिंदुस्तानी संगीत घराना के सभी ख्याल गायकी शैलियों में सबसे पुराना है ग्वालियर घराना। सवाल पूछा जाए हिंदुस्तानी संगीत घराना के सभी ख्याल गायकी शैली में सबसे पुराना ग्वालियर घराना, आराम से बताएंगे। आनंद मठ मूल रूप से किस भाषा में लिखा गया था? सही जवाब है बंगाली भाषा में लिखा गया था। मल्लिका ए गजल की उपाधि किसे दी गई थी? बेगम अख्तर को मल्लिका ए उपाधि, मल्लिका ए गजल की उपाधि से सम्मानित किया गया था। बताएं कि अर्ध कथानक किसकी आत्मकथा है? बनारसी दास जैन की। अर्ध कथानक बनारसी दास जैन की आत्मकथा है। भारत में गजल गाने की परंपरा किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो अमीर खुसरो के द्वारा भारत में गजल गाने की परंपरा की शुरुआत की गई थी। कर्नाटक संगीत में एक गायक के रूप में जाना जाता है कौन? तो जी एन बाला सुब्रमण्यम जाने जाते हैं। कर्नाटक संगीत में एक गायक के रूप में पूछेगा जी एन बाला सुब्रमण्यम जाने जाते हैं, ध्यान रखेंगे। बारीक नक्काशीदार रॉक मूर्तियों के साथ एक विशाल वास्तुकला अर्जुन तपस्या की पृष्ठभूमि में ममल्लापुरम नृत्य महोत्सव के लिए एक स्थल है, बंगाल की खाड़ी है, सही जवाब। किस राजपूत शासक ने वर्ष ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन में प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को हरा दिया? पृथ्वीराज चौहान ने। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का जो पहला युद्ध हुआ था इसमें मोहम्मद गोरी को किसने? पृथ्वीराज चौहान ने हरा दिया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष फ्रांसीसियों से पांडिचेरी, जिसे आप पुदुचेरी कहते हो, पुदुचेरी को छीन कर उस पर कब्जा किया था? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में किया गया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष सत्रह सौ इकसठ में किससे? तो फ्रांसीसियों से पांडिचेरी को छीनकर उस पर कब्जा कर लिया था। घटम है एक बड़े आकार वाला संकीर्ण मुंह की मिट्टी का बर्तन जिसका उपयोग तबले के रूप में किया जाता है, उसे आप घटम के नाम से जानते हो। The secret of the Veda पुस्तक के लेखक श्री अरबिंदो हैं। किस राज्य में भगवान अयप्पा के पवित्र उपवन में मकर विलक्कू उत्सव मनाया जाता है? किस राज्य में? केरल राज्य में मनाया जाता है। अथर्ववेद कितने खंडों का संग्रह है? अथर्ववेद बीस खंडों का संग्रह है। किस बंदरगाह का उपयोग प्राचीन भारत में रोमनों और ग्रीकों, ग्रीक रोमनों के साथ व्यापार करने के लिए एक बंदरगाह के रूप में किया जाता था? अरिकमेडु का। पूछे जा, पूछा जाए किस बंदरगाह का उपयोग प्राचीन भारत में रोमन और ग्रीक रोमन के साथ व्यापार करने के लिए बंदरगाह के रूप में अरिकमेडु का यूज किया जाता था। हाइडेस्पीज का युद्ध किन दो राजाओं के बीच में? सिकंदर और पोरस के बीच में हुआ था हाइडेस्पीज का युद्ध।
दिल्ली सबसे पहले किस शासक के अधीन राजधानी थी? तोमर राजपूत के। बक्सा किला किस भारतीय राज्य में है? बक्सा किला है पश्चिम बंगाल में। किस राजवंश के शासनकाल में तैमूर या तोमरलेन ने तेरह सौ अंठानवे में भारत पर आक्रमण किया था? तुगलक वंश ने किया था। राष्ट्रकूट वंश का शासक का नाम था ध्रुव। हड़प्पा स्थल हरियाणा में है, राखीगढ़ी जिले में। मुगल बादशाह बाबर का पहला नाम जहीरुद्दीन था। ऊपरकोट बौद्ध गुफाएं गुजरात के किस शहर में है? जूनागढ़ में। गौतम बुद्ध ने सबसे पहले धर्म का प्रचार किया था सारनाथ में। गुलाम वंश के शासक गयासुद्दीन बलबन, जिसका कि समय यहाँ पे देख लीजिए बारह सौ पैंसठ से सतासी तक रहा था। कह रहे हैं कि ईस्वी में किन नाम की उपाधि धारण की थी? जिले ए, जिले ए इलाही, जिसे भगवान की छाया कहा गया था। गुलाम वंश के शासक गयासुद्दीन बलबन ने यह उपाधि अपने लिए लिया था। बताइए कि 1846 में ब्रिटिश साम्राज्य और किसके बीच लाहौर की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे? सही जवाब है महाराजा दिलीप सिंह के। महाराजा दिलीप सिंह आपको याद रखना है, इसके और ब्रिटिश साम्राज्य के बीच में वर्ष 1846 ईस्वी में लाहौर की संधि पर हस्ताक्षर हुआ था। ऐहोल की राजधानी का नाम था चालुक्य। ऐहोल जो है राजधानी थी, पूछेगा किसका ना, तो चालुक्यों की राजधानी रही थी ऐहोल। मौर्य शासकों में से किसने वर्ष 261 ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध लड़ा था? आप अच्छे से इसके बारे में जानते होंगे। तुगलक वंश का शासक नहीं था रुकनुद्दीन तुगलक, तुगलक नाम से नहीं जाना है गया, ये तुगलक वंश का शासक कौन नहीं था? रुकनुद्दीन तुगलक नहीं था, याद रखिएगा। बौद्ध वास्तुकला में स्तूप को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए भक्तों के लिए पैदल मार्ग कहलाता था, मेधी कहलाता था। वेद समाज की स्थापना वर्ष अठारह ईस्वी में की गई थी मद्रास, यानी कि जो अब चेन्नई है यहाँ पर। वेद समाज की स्थापना कब? अठारह में। कहाँ? मद्रास में। अब कहाँ पर कहेंगे? चेन्नई आपको बताना होता है। जाति भेद को खत्म करने और विधवा पुनर्विवाह और महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए काम किया किसने? वेद समाज ने किया था। चोलों के शासनकाल में विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि को किस रूप से जाना जाता था? शालाभोग के नाम से जानते थे। चोल के शासनकाल में विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि को ना शालाभोग के नाम से जानते थे। मूल रूप से मनकल के नाम से जाना जाता था गोलकुंडा किला को। मनकल पूछेगा किसको कहते थे? गोलकुंडा किला को कहते थे। किस किला को 1143 में एक पहाड़ की चोटी पर बनाया गया था? तो गोलकुंडा किले को बनाया गया था। प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासक फसलों की उपज का कितना जो दर है वो कितना हुआ करता था? तो वन बाय सिक्स आपको बताना है।
बोनालू देवी महाकाली की पूजा के लिए मनाया जाने वाला एक हिंदू हिंदू त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तेलंगाना में मनता है बोनालू और महाकाली की पूजा करने के लिए यह एक त्यौहार है। किस प्रकार की महापाषाण संरचना, कब्र कहिए स्मारक कहिए, इसमें कब्र के चारों ओर पत्थर के टुकड़े को गोलाकार आकृति में स्थापित किया जाता था। संगोरावृत्त आपको बता देना है। राज्यसभा की सदस्या के रूप में मनोनीत होने वाली पहली महिला का नाम रुक्मणी देव अरेंडेल, अरुंडेल करके है, ये नाम रहा था। राज्यसभा के सदस्य के रूप में मनोनीत होने वाली पहली महिला थी ये। अकबर का राजस्व मंत्री का नाम टोडरमल था। अकबर की, अकबर का जो राजस्व मंत्री था उसका नाम क्या था? टोडरमल। श्री ब्रह्मपुरीश्वर मंदिर कहाँ पर है? तमिलनाडु सही जवाब होगा। सिंधु घाटी सभ्यता के, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल में द ग्रेट बाथ यानी कि विशाल महान जो स्नानागार है पाया जाता है? सही जवाब हो जाएगा मोहनजोदड़ो में। वह नृत्य शैली जो उन महिलाओं की व्यथा को दर्शाती है जिनके जीवन साथी घर से दूर चले जाते हैं, बिहार हो जाएगा सही जवाब। वह नृत्य शैली है जो उन महिलाओं की व्यथा मतलब उनके बारे में दर्शाता है कि उनके जो जीवन साथी हैं ना वो घर से दूर चले गए हैं, बिहार उसे कहते हैं। तुगलक वंश के शासकों का सही क्रम है जिन्होंने वर्ष 1320 से 1414 तक दिल्ली पर शासन किया था। तो सबसे पहले गयासुद्दीन तुगलक, फिर मोहम्मद बिन तुगलक, फिर फिर आपको फिरोज शाह तुगलक बताना होता है। औरंगजेब के अधीन मुगल वास्तुकला का एक उदाहरण है मोती मस्जिद दिल्ली का। 1527 में खानवा के युद्ध में राणा सांगा को हराने के बाद किसने गाजी की उपाधि धारण की थी? सही जवाब हो जाएगा बाबर ने। किस मौर्य शासक को यूनानियों द्वारा अमित्रघात कहा जाता था? सही जवाब हो जाएगा बिंदुसार को। निहंग सिख योद्धाओं की एक पारंपरिक लड़ाई शैली जिसका नाम है गतका, जिसका के इस्तेमाल आत्मरक्षा के साथ साथ खेल के लिए भी किया जाता था। भारत के किस राज्य से उत्पन्न हुआ? पंजाब। आपको निहंग के लिए ध्यान रख लेना है, पंजाब से ये स्टार्ट हुआ था। बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ, प्लासी का हुआ था सत्रह सौ तिरसठ। पांडुलिपियां सामान्यतः लिखी जाती थी ताड़पत्रों पर। हरिप्रसाद चौरसिया हैं एक बांसुरी वादक। खजुराहो का मंदिर एक शानदार उदाहरण है नागर शैली का। खजुराहो का मंदिर किसका उदाहरण है? नागर शैली का। हरिप्रसाद चौरसिया क्या है? बांसुरी वादक है। पांडुलिपि कहाँ पर? ताड़पत्र पर लिखा जाता था। प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ तिरसठ में, बक्सर हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में।
सबसे शक्तिशाली चोल शासक राज राजा प्रथम कह रहा है किस ईस्वी में राजा बने? तो 985 ईस्वी में बने थे, ध्यान रखना है। भवई पारंपरिक नाट्य शैली है कहाँ का? गुजरात का। हरिसेन दरबारी कवि थे कहाँ के? समुद्रगुप्त के। हरिसेन दरबारी कवि थे समुद्रगुप्त के। होजागिरी भारत के किस राज्य का एक लोक नृत्य है? सही जवाब हो जाएगा त्रिपुरा के। 1756 में अलवर्दी खान की मृत्यु के बाद बंगाल का नवाब बना था सिराजुद्दौला। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के विरुद्ध कंपनी की सेना का जो नेतृत्व किया था ये रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। महावीर जयंती मनाई जाती है अप्रैल में। रजिया सुल्तान बेटी थी किसकी? इल्तुतमिश की। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की। अली अकबर खान का संबंध था सरोदवाद से। अली अकबर खान का संबंध सरोदवाद से था। भारत का सबसे बड़ा स्तूप का नाम है केसरिया, नंदनगढ़ वाला। भोपाल की बेगमों में बीसवीं सदी की शुरुआत में लड़कियों के लिए एक प्राथमिक विद्यालय की स्थापना कहाँ पर? अलीगढ़ में किया गया था। 322 ईसा पूर्व में कौटिल्य की सहायता से अंतिम अंतिम नंद शासक धनानंद को किसने पराजित किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। अठारहवीं शताब्दी में अंग्रेजों ने मैसूर शासक के साथ कितने युद्ध लड़े थे? चार। अठारहवीं शताब्दी में अंग्रेज ने मैसूर शासक के साथ कितने युद्ध लड़े थे? सही जवाब है चार। रामभर स्तूप कहाँ है? जहाँ भगवान बुद्ध का अंतिम संस्कार किया गया था, कुशीनगर, उत्तर प्रदेश। चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने किस वर्ष उत्तर पूर्वी ईरान में ट्रांस ऑक्सीजन पर आक्रमण किया था? 1219 में हो जाएगा सही जवाब। धर्म सूत्रों में शामिल है, शासकों के कर्तव्य होते हैं धर्म सूत्र में शामिल हैं। करदांग मठ जो एक बौद्ध तीर्थ स्थल है किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश में है करदांग मठ, बौद्ध तीर्थ स्थल है। 1526 ईस्वी में पानीपत युद्ध में बाबर ने पराजित किया था इब्राहिम लोदी को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में। सराय नर सराय नूर महल भारत का एक केंद्रीय स्मारक है जो कि पंजाब में स्थित है। सराय नूर महल कहाँ पर है? पंजाब में, और ये भारत का एक केंद्रीय स्मारक स्थल है। मुगल बादशाह औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? 1707 में हुई थी। रवि कीर्ति किस चालुक्य शासक के दरबारी कवि थे? पुलकेशिन द्वितीय के। अशोक के अधिकांश शिलालेख लिखे गए ब्राह्मी लिपि में। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक चाणक्य के द्वारा लिखा गया था। अशोक के अधिकांश शिलालेख पूछेगा ब्राह्मी लिपि में। रवि कीर्ति किस चालुक्य शासक के दरबारी कवि हुआ करते थे? पुलकेशिन द्वितीय के। मुगल बादशाह औरंगजेब की मृत्यु हुई थी वर्ष 1707 ईस्वी में।
पूर्ण द्रविड़ शैली में निर्मित मंदिर का प्रसिद्ध उदाहरण है कैलाश मंदिर एलोरा का। सबसे प्राचीन वेद का नाम है ऋग्वेद। 1236 से 1240 तक मध्यकालीन भारत की पहली महिला जो मुस्लिम शासिका थी, नाम था रजिया सुल्तान। कालिदास सम्मान से सम्मानित रोहिणी भाटे भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित थी? कथक से संबंधित थी। कालिदास सम्मान से सम्मानित रोहिणी भाटे। किसने शुद्धि आंदोलन शुरू किया जिसमें उन हिंदुओं को अपने मूल विश्वास हिंदू धर्म में लौटने के लिए सक्षम बनाया जिन्होंने इस्लाम या ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया था? नाम था उनका दयानंद सरस्वती। मुडियेट्टू एक पारंपरिक लोक नृत्य है, लोक नाट्य शैली है। कहाँ का? केरल का है। ध्यान रखें, मुडियेट्टू ना एक पारंपरिक लोक नाट्य शैली है। कहाँ का? केरल का। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में महाजनपद गांधार की राजधानी का नाम था तक्षशिला। उड़ीसा और आसपास के जिलों में मंदिरों की वास्तुकला में मंदिर के शीर्ष पर दिखाई देने वाला पत्थर जैसे जो डिस्क होता था, जिसे आप चकती कहते हो, इसे ना आमलक कहते थे। ध्यान दें, उड़ीसा और उसके आसपास के जिलों में मंदिर की वास्तुकला में मंदिर के जो शीर्ष पर दिखाई वाला दिखाई देने वाला पत्थर जैसा चकती यानी कि जो डिस्क होता था ना, उसे आमलक कहा गया था। Darpan academy of performing arts के संस्थापक का नाम मृणालिनी मृणालिनी साराभाई बताना है। पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की हार का मुख्य कारण था सेनापति मीर जाफर के नेतृत्व वाली सेना ने युद्ध में भाग नहीं लिया था, इसी वजह से। चेरा पहाड़ा संबंधित है ओडिशा का रथ यात्रा से। दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक का नाम कुतुबुद्दीन ऐबक बताइएगा। डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी अठारह सौ चौरासी संस्थापकों में से एक थे जी जी अगरकर। बौद्ध स्तूप की रचना का एक हिस्सा नहीं है कौन सा? सही जवाब हो जाएगा गोपुरम। ध्यान रखिएगा, गोपुरम बौद्ध स्तूप में कोई हिस्सा उसका नहीं होता है, सवाल पूछा गया था। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना सर सैयद अहमद खान के द्वारा किया गया था। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना सर सैयद अहमद खान के द्वारा किया गया था। 1526 में बाबर ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को किस स्थान पर हराया और दिल्ली व आगरा पर कब्जा कर लिया था? सही जवाब हो जाएगा पानीपत में। कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस राजवंश की स्थापना की थी? गुलाम वंश की। हस्तिनापुर का लोह कार्यान्वयन स्थल भारत के किस वर्तमान राज्य में पाया गया था? उत्तर प्रदेश में। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से बक्सर का युद्ध का नेतृत्व किया था हेक्टर मुनरो ने। बौद्ध वास्तुकला में चैत्य का अर्थ है प्रार्थना कक्ष। पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डिगामा भारत आया था चौदह सौ अंठानवे में। चोल शासक ने तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था।
राजराज राजराजा प्रथम जो है इनके द्वारा तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किया गया था। बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था बोध गया में। शिवाजी को समर्पित मुक्तेश्वर मंदिर जो कि दसवीं शताब्दी का हिंदू मंदिर है, कहाँ पर? ओडिशा में है। शिवाजी को समर्पित है मुक्तेश्वर मंदिर, दसवीं शताब्दी में बना और यह हिंदू मंदिर है ओडिशा में। गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी किस राजवंश के शासक थे? सातवाहन वंश के ये शासक थे। शेर खान ने कन्नौज में हुमायूं को किस वर्ष हराया था? 1540 में बता देंगे। शेर खान को कन्नौज में हुमायूं को किस वर्ष? 1540 में हराया था। किस चौहान शासक ने ग्यारह सौ इक्यानवे में सुल्तान मोहम्मद गोरी को हराया? पृथ्वीराज तृतीय ने। पृथ्वीराज तृतीय ने ग्यारह सौ इक्यानवे में सुल्तान मोहम्मद गोरी को हरा दिया था। राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक का नाम दंती दुर्ग था। बीदर किला भारत में स्थित है, कर्नाटक राज्य में है बीदर किला। भारत में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था अठारह सौ उनतीस में। किसने पंजाब में ईश्वर के निरंकार यानी कि निराकार के रूप में मूर्ति पूजा जो होता था अर्चना, इस पर जोर दिया था? मतलब पूजा अर्चना पर कह रहा है कि जोर दिया गया था, तो बाबा दयाल दास। देखिए, किसने पंजाब में ईश्वर के निरंकार के रूप में पूजा अर्चना पर जोर दिया? बाबा दयाल दास आपको बताना है। लायन कैपिटल का निर्माण बुद्ध के ऐतिहासिक घटना में, घटना की कह रहे स्मृति में बनाया गया था। सही जवाब हो जाएगा पहले उपदेश के। खानवा का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो बाबर और राणा सांगा के बीच में खानवा का युद्ध लड़ा गया था। आत्मीय समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। सिंधु घाटी सभ्यता में कौन सा शहर अस्तित्व में था? हड़प्पा हो जाएगा सही जवाब। ऐरावतेश्वर मंदिर भारत में स्थित है, तमिलनाडु में। ऐरावतेश्वर मंदिर भारत के तमिलनाडु में है, ध्यान रखना है। किस चोल शासक ने तंजावुर में निशुम्भ सुवेनी देवी मंदिर का निर्माण करवाया था? सही जवाब हो जाएगा विजयालय ने। किस चोल शासक ने? तो विजयालय जो है चोल शासक था और ये तंजावुर में ना निशुम्भ सुइनी देवी मंदिर का निर्माण करवाया था। टीपू सुल्तान के मृत्यु किस वर्ष अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करते हुए हुई थी? किस वर्ष में? तो सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। मध्य प्रदेश में खजुराहो का मंदिर है। ये मंदिर वास्तुकला की शैली का एक उदाहरण है। किसका? नागर शैली का बता देंगे। गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने किए थे। पुलकेशिन प्रथम दक्षिण भारत के किस वंश के संस्थापक थे? सही जवाब हो जाएगा चालुक्य के। हर्षवर्धन, जिनका के समय रहा छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस तक रहा था, किस वंश के शासक थे? पुष्यभूति वंश के संस्थापक ये मतलब शासक रहे थे हर्षवर्धन।
भरत स्तूप जातक कथाओं और कहानियों का चित्रण करता है, किस राज्य में स्थित है? सही जवाब हो जाएगा मध्य प्रदेश में। चालुक्य वंश की राजधानी का नाम था बादामी। इनाम गांव एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल है घोर नदी पर। इनाम गांव कहाँ पर? घोर नदी पर है, जो कि एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल है। गुवाहाटी की कामाख्या मंदिर से जुड़ा है अंबुबाची महोत्सव। अंबुबाची महोत्सव कहाँ पर होता है? गुवाहाटी का जो कामाख्या मंदिर काफ़ी फेमस है यहीं पर। टीपू सुल्तान मैसूर का शासक कब बना? सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में टीपू सुल्तान मैसूर का शासक बना। बाणभट्ट ने हर्षचरित की रचना किस भाषा में की थी? सही जवाब है संस्कृत भाषा में किया गया था। बारह सौ छः से लेकर के बारह सौ नब्बे तक दिल्ली पर शासन करने वाले प्रारंभिक तुर्की शासकों का सही क्रम। ध्यान दें, बारह सौ छः से नब्बे तक दिल्ली पर शासन किया गया था तुर्क शासक के द्वारा। इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुत इल्तुतमिश जो है और रजिया सुल्तान रही थी। शुंग राजवंश एक सौ पचासी ईसा पूर्व से तिहत्तर ईसा पूर्व तक चला था और इसके संस्थापक जो है ये पुष्यमित्र रहे थे। प्राचीन हड़प्पा स्थल लोथल कहाँ पर पाया गया? गुजरात में। खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को किस वर्ष में हराया था? पंद्रह सौ सत्ताईस में। किस वेद को गीत का पुस्तक, मंत्रों का वेद, गीत का योग कहा गया है? सामवेद को। ईसाई धर्म के संस्थापक का जन्म स्थान का नाम है बेथलहम। ईसाई धर्म के संस्थापक का जन्म स्थान बेथलहम है। गौतम जो कि सिद्धार्थ हैं, इन्होंने अंतिम ज्ञान प्राप्ति के लिए बोध गया जाने से पहले छः साल तक किस स्थान पर शुद्ध चित्त से ध्यान किया था? सही जवाब है प्राग बोधि में किए थे। मक्का के पास मीना, सऊदी अरब में हज जो तीर्थ यात्रा होता है, धार्मिक रिवाज की परिणति को चिन्हित करने के लिए कौन सा मुस्लिम त्यौहार मनाया जाता है? ईद उल अजहा, जिसे आप बकरीद के भी नाम से जानते हो। वह पवित्र स्थल कौन है जिसने जैन धर्म का उसके वर्तमान स्वरूप प्रदान किया? महावीर स्वामी के द्वारा किया गया था। पोप ने मदर टेरेसा को संत की उपाधि किस वर्ष में दे दिए? वर्ष 2016 में पोप ने मदर टेरेसा को संत की उपाधि दी है। रमदान या रमजान इस्लामी कैलेंडर का कौन सा महीना है जिसे दुनिया भर के मुसलमानों के द्वारा इसे उपवास के महीने के रूप में मनाया जाता है? सही जवाब है नौवां। ऋग्वेद में कितना सूक्त है? एक हज़ार अट्ठाईस। चंद्रमास वैशाख की पूर्णिमा के दिन मनाया जाने वाला त्यौहार वेसक, जो अप्रैल या मई में आता है, किस धर्म का यह त्यौहार है? बुद्ध धर्म का यह त्यौहार है। कौन सा वेशक?
यजुर्वेद की कितनी शाखाएं हैं? दो। कौन सी मध्य भारतीय बोली है? संस्कृति से काफ़ी हद तक संबंधित है तथा बौद्ध धर्म ग्रंथों और साहित्य के प्रमुख भाषाओं में से एक है। सही जवाब हो जाएगा पाली। किस राज्य में पालिताना मंदिर एक जैन तीर्थ स्थल स्थित है? गुजरात में है। यहूदियों के लिए बताइए कौन से पर्व को रोशनी का पर्व कहा जाता है? हनुका को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। जीवन में उन पांच बंधनों को जैन धर्म के लोगों द्वारा पालन करना होता है, उनमें से किसका अर्थ गैर अभिग्रहण है? अपिग्रह का, अपरिग्रह का। भारत में इस्लाम धर्म मानने वाला पहला व्यक्ति किसे माना जाता है? सेंट थॉमस को। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? वर्धा में। श्री शंकराचार्य संस्कृत महाविद्यालय भारत में कहाँ पर स्थित है? सही जवाब है केरल में। किसे जैन धर्म का प्रथम तीर्थंकर माना जाता है? ऋषभ देव को जैन धर्म का पहला तीर्थंकर माना गया है। कौन सा वेद, कौन सा कह चारों वेदों में सबसे पुराना सबसे बड़ा है? तो आप जानते हो ऋग्वेद हो जाएगा सही जवाब। यजुर्वेद किससे संबंधित है? यज्ञ के अनुष्ठान से। कौन सा त्योहार मुख्यतः वाराणसी में गंगा नदी के घाट पर दिवाली के पंद्रह दिन बाद पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है? देव दिवाली कहते हैं, पंद्रह दिन के बाद ये मनाया जाता है। किस वेद को सबसे बड़ा और संग्रह में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, जिसमें एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त है, जिसमें मंडल नामक दस पुस्तक में जिसे विभाजित किया गया है? सही जवाब है ऋग्वेद। कौन सा वैदिक देवता पृथ्वी स्थान यानी कि स्थल के देवता की श्रेणी में शामिल है? बृहस्पति है वे। इस्लाम कौन से शताब्दी में अरब में पैगंबर मोहम्मद द्वारा एक प्रचारित एक विश्व कहिए कि धर्म है? सही जवाब हो जाएगा सातवीं। संगम साहित्य की रचना किस शास्त्रीय भाषा से हुई थी? तमिल हो जाएगा सही जवाब। प्राचीन भारतीय महाकाव्य जिसे अब तक ज्ञात सबसे लंबे महाकाव्य के रूप में जाना जाता है और इसे अब तक लिखे गए सबसे लंबे महाकाव्य के रूप में वर्णित भी किया गया है, महाभारत है वह। त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। वह कौन सा स्थान है जहाँ पर कह रहे जो जैन धर्म से संबंधित नहीं है? कुशीनगर। कुशीनगर आपको पता है बौद्ध धर्म से संबंधित है, जैन से नहीं है। गौतम बुद्ध अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिए थे? सारनाथ में। वैदिक ग्रंथ के अनुसार संग्रहिणी को क्या कहा को कहिए कि देखिए वैदिक ग्रंथ के अनुसार ना संग्रहिणी का क्या अर्थ है, मतलब क्या कार्य है कहने का मतलब है, तो उसे ना आप कोषाध्यक्ष या फिर खजांची के नाम से जानते थे। हिंदू धर्म में अद्वैत का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? आदि शंकराचार्य के द्वारा हिंदू धर्म में अद्वैत का सिद्धांत दिया गया था। कौन सा ऐतिहासिक स्थान ईसा मसीह के जन्म से जुड़ा हुआ है? तो बेथलम आपको ध्यान रखना है। रिपीटेड क्वेश्चन। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पर हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। इस्लाम में क्या था जो किसी व्यक्ति द्वारा प्रतिवर्ष कमाए जाने वाले कुल धन के हिस्से को कहा जाता था जिसे वह धर्मार्थ व्यय करता था, उसे आप जकात के नाम से जानते थे।
निचिरेन निचिरेन डायसोनिन की बौद्ध शिक्षा किस देश में शुरू की गई? सही जवाब है जापान में। निचिरेन डाइसोनिन की जो बौद्ध शिक्षा है ना, कहाँ पर शुरू की गई थी? पूछेगा आपको जापान बता देना है।